वेल्कम यूल इन शांतिकुंच ओनलाइन क्लासे तुड़ी विल डिस्कुस अबाउट देखिए हम ये बहुत ही खुबसूरत से स्टोरी पढ़ रहे थे तांसें दम्यूजिकल जीनियस तांसें के विशें में आप सबने पढ़ाई होगा बच्चो है ना और इस चैप्टर में भी हमने पढ़ा कि कैसे अपने म्यूजिक के दम पे उन्होंने जो अकबर जो एंपरर थे शाशक थे उनके शाशन में एक नव रतन नव रतन होते हैं जैसे कि तो चले हम स्टार्ट करते हैं आज की जो चैप्टर है सेकेंड चैप्टर इसकी एक्सरसाइज करते हैं बच्चो ठीक है तो कैसे उन्होंने जो है नो रतन में से एक चो रतन है उनकी उपादी उन्होंने ग्रहन की थी धारन की ठीक है और जब वो एक्सपायर हुई तो सब से ज़्यादा जो अकबर थे उन्हें दुख हुआ था उस चीज का क्योंकि वो उनके बहुत ही प्रियत है अकबर और तांसेन के बारे में आपने बहुत सारी कहानिया सुनी भी होंगी बच्छो है ना तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं पहला देखिए क्या है कावड कावड में सोता है बच्छो उकेरना है ना एंग्रेव और कट बाय चिपिंग अवे आज़ा सर्फेस कि आफ सर्फेस वे कोई चीज उकेरते हैं ना कि जैसे नाम लिख लिया या फिर कुछ गमला बना लिया जैसे मिट्टे के पॉट होते हैं उस पे नेक्स्ट है डिस डिसिपल होते हैं आपके शिष्य समवन हो स्प्रेड दा टीचिंग नेक्स्ट देखिए रिलक्टेंटली अन्विलिंगनेस मींस तूसे अंचाहे भाव से स्क्रॉल है डॉकुमेंट्स डैट केन बी रूल अप जो होते हैं ना रूल अप करके जैसे पुलाने टाइम पे मै पीच खरीदते हैं बहुत ज्यादा एक्स्पेंट प्रॉफ्यूसली वाइट स्प्रेड अंस्कॉर्टिड होता है एक्ट अक्पनिंग सम्वन सम्वन सम्थिंग इन और तो प्रोटेक्ट देंग जिक है बेस्टोर्ड होता है गिफ्ट गिवाज अगिफ्ट देना प्रदा मुकंद मिश्रा तांसेन वोस फर्स्ट एजुकेटेड इन म्यूजिक भाई थारिदास इन ख्वालियर चीक है नेक्स्ट देखे तांसेन फर्स्ट स्टार्टिड सिंगिंग इन पोट ओफ किंग ओफ रेवा तांसेन बिकीम वन आफ दा नवरतन इन दा कोट ओफ किंग अकबर तांसेन वोस लव्ट लाइक असन कौन उसी बेटे की तरह प्यार करता था गुरू हरिदास अचाइड वोस बोन एंड नेम तांसेन चाइड आए गए हाँ पर सेकिंड में हरिदास ओफर्ट टो टेक तांसेन आज इस डिसिपल किंग रामचंट्र एड्मायड तांसेन सिंगिंग एंपरर अकबर वोस फिल्ड विद ग्रीट ग्रीट शौरो चीक है स्टूडेंस आज के लिए देखी बचो हम इतना ही करेंगे फिलप्स चीक है आपके लिए देखी होमवग है आज का होमवग क्या है आपके लिए यह देखी इन संटेंसेस को आपको रीड करना है read the sentences given below and use the most suitable words from the above words to fill in the gaps चीक है इसमें आपको जो words है यह फिल करना है suitable words जो भी आए वो आपको फिल करना है चीक है तो यह बचो आपके लिए होमवग है आना